उस HP प्रिंटर को कैसे ठीक करें जो ऑफलाइन है या फिर Windows कंप्यूटर के साथ काम नहीं कर रहा है। अगर आप अपने Windows कंप्यूटर से प्रिंट कर रहे हैं और आपको प्रिंटर ऑफलाइन स्थिति का सामना करना पड़ता है तो समस्या के निवारण के लिए आगे दिए गए चरणों का पालन करें। चरण एक, निदान और सुधार को रन करें। टास्क बार से HP स्मार्ट ऐप खोजें और खोलें। अगर आपके कंप्यूटर पर HP स्मार्ट ऐप नहीं है तो उसे 123.hp.com से या आपके ऐप स्टोर से मुफ्त में डाउनलोड किया जा सकता है। HP स्मार्ट होम पेज पर विंडो के नीचे बाईं ओर निदान और सुधार आइकन चुनें। प्रिंटर से जुड़ी किसी भी समस्या का निदान करने और उसे ठीक करने के लिए स्टार्ट चुनें। नोट, समस्या निवारक चलने के दौरान HP स्मार्ट को बंद न करें। अगर कोई समस्या मिली थी तो उसे हल करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए निर्देशों का पालन करें। यदि कोई भी समस्या नहीं मिली थी तो हो गया चुनें और अगले चरण पर जारी रखें। चरण दो, HP प्रिंट और स्कैन डॉक्टर का इस्तेमाल करें। सुनिश्चित करें कि मुख्य ट्रे में पेपर लोड किया हुआ है और यह कि प्रिंटर चालू है। टास्कबार से HP प्रिंट और स्कैन डॉक्टर खोजें और खोलें। HP प्रिंट और स्कैन डॉक्टर एक ऐसा एप्लीकेशन है जो HP कंप्यूटर पर पहले से इंस्टॉल किया हुआ है। अगर उसे निकाल दिया गया है या वह आपके कंप्यूटर पर इंस्टॉल नहीं है तो support dot H P dot com help print scan doctor पर जाएं। उसे डाउनलोड करने के लिए प्रिंट और स्कैन डॉक्टर डाउनलोड करें चुनें। फिर टूल को इंस्टॉल करने और खोलने के लिए स्क्रीन पर दिए गए संकेतों का पालन करें। स्वागत स्क्रीन पर स्टार्ट बटन चुनें। दिखाई देने वाले प्रोडक्ट की लिस्ट में से अपना प्रिंटर चुनें और फिर निदान को चलाने के लिए अगला पर क्लिक करें। जो भी समस्या मिली है उसे ठीक करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए निर्देशों का पालन करें। अगर आपका प्रिंटर HP प्रिंट और स्कैन डॉक्टर के ज़रिए नहीं मिलता है तो नीचे बाएं कोने में मेरा प्रोडक्ट लिस्ट में नहीं है चुनें और कनेक्शन की समस्या निवारण करने के लिए निर्देशों का पालन करें। चरण तीन, डिफ़ॉल्ट प्रिंटर सेट करें। टास्क बार से प्रिंटर और स्कैनर खोजें और खोलें। प्रिंटिंग प्राथमिकताएं के तहत सुनिश्चित करें कि Windows को मेरा डिफ़ॉल्ट प्रिंटर मैनेज करने दें विकल्प को बंद पर टॉगल किया गया है। विकल्प मेन्यू खोलने के लिए लिस्ट में से अपना प्रिंटर चुनें। प्रिंटर को डिफ़ॉल्ट विकल्प के रूप में सेट करने के लिए सबसे ऊपर दाएं कोने में डिफ़ॉल्ट के रूप में सेट करें बटन को चुनें। अगर इनमें से किसी भी चरण से समस्या हल नहीं हुई है तो अतिरिक्त सहायता के लिए support dot H P dot com पर HP Support से संपर्क करें।